सो वेलकम बैक दोस्तों, क्या हाल चाल है? तो दोस्तों, जैसे कि सैमसंग ने अपने S22 सीरीज़ के फ्लैगशिप स्मार्टफोनों को इंडिया में लॉन्च कर दिया है, लेकिन अब यहाँ पर सैमसंग अपने बजट रेंज वाले स्मार्टफोनों को लॉन्च करेगा। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आपको याद होगा कि सैमसंग ने गलेक्सी F22 को लॉन्च किया था, जो कि काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन था। बट अब यहाँ पर इसका सक्सेसर Samsung Galaxy F23 को बहुत ही जल्द लॉन्च करने वाला है एंड यहाँ पर इसका first look और Official launch date confirm हो गया है। तो आज इस वाली वीडियो में Samsung Galaxy F23 की स्पेसिफिकेशन और प्राइस के साथ launch date के बारे में बात करेंगे। और दोस्तों, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हम ऐसे ही टेक वीडियो आपको फ्यूचर में दे सके। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके परफॉर्मेंस के बारे में। तो इसमें आपको क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन 750G का पावरफुल 5G चिपसेट देखने को मिलेगा, जो कि अपने आप में ही काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है और काफ़ी कमाल की परफॉर्मेंस दे देगा। हालांकि ये चिपसेट आप कई सारे स्मार्टफोनों में देख चुके हैं। एंड स्टोरेज यहाँ पर आपको four one twenty eight, six one twenty eight and eight one twenty eight G B तक का रैम और स्टोरेज वेरिएंट देखने को मिलेगा। L P D D R four X RAM और स्टोरेज टाइप के लिए U F S two point two का सपोर्ट मिलने वाला है। और इस डिवाइस में आपका गेमिंग एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा होगा and out of the box Android 12 के साथ वन you आई 4.0 पर रन करेगा। तो परफॉर्मेंस वाइज काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन होने वाला है। डिस्प्ले की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको 6.6 इंचेस की फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाली एक I P S L C D panel देखने को मिलेगा। हालांकि इसमें एमोलेड डिस्प्ले तो नहीं मिलेगा, लेकिन इसमें आपको 120 हर्ट्ज का हायर स्मूथ रिफ्रेश रेट का सपोर्ट मिलने वाला है। तो ओवरऑल डिस्प्ले वाइज ठीक ठाक सा स्मार्टफोन रहेगा। वहीं फ्रंट साइड में आपको एक वाटर ड्रॉप नॉच देखने को मिलेगी, जिसके अंदर 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलने वाला है। चलिए और बात कर लेते हैं इसके कैमरे के बारे में। तो इसके रियर साइड में आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसका मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का होगा, जिसमें ओ I S का सपोर्ट देखने को मिलने वाला है। हालांकि इसमें सेंसर कौन सा होगा अभी कंफर्म नहीं है। प्लस 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens plus 2 megapixel का मैक्रो सेंसर देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर कैमरा सेटअप काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। बाकी बैटरी और चार्जिंग की बात करते हैं तो इसके अंदर 5000 एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी और इसको चार्ज करने के लिए 25 वाट के फास्ट चार्जर का सपोर्ट मिलने वाला है। बेसिक फीचर की बात करते हैं तो इसमें आपको side mounted fingerprint scanner, 3.5 M M audio jack and type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। फाइनली बात कर लेते हैं इसके लॉन्च डेट और प्राइस की। तो ये स्मार्टफोन 8 मार्च को इंडिया में लॉन्च होने वाला है और दोस्तों इसकी बेस वेरिएंट की प्राइस अराउंड 70,000 से लेकर 20,000 के आसपास देखने को मिल सकती है। और वैसे आपको क्या लगता है ये स्मार्टफोन की इंडिया प्राइस कितनी हो सकती है, कमेंट में बताइएगा ज़रूर। और ये भी बताइएगा कि आप लोग इस स्मार्टफोन के लिए एक्साइटेड हैं। इसके अलावा अगर आपका और कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं। बस इतना ही था इस वाली वीडियो के लिए। I hope video पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।